साथियों, आज भारत के पास नकेवल दुनिया के नौले सेंटर बनने का, बल्कि स्कील केपिटल बनने का सामर्त भी है. आज भारत के पास सक्षम युवाओं के बड़ी तादाद है, हमारे युवाओं के पास स्कील भी है, बैल्यूज भी है और काम करने के लिए जरूरी जज़बा और इमानदारी भी है. भारत की ये स्कील केपिटल दुनिया के विकास का एंजिन बन सकती है. भारत में उपस्तित युवाओं के साथ ही भारत की प्रात्विक्ता वो प्रवासी युवाबी है, जो भारत से जुड़े हैं. हमारे नेक्ट जनरेशन युवा जो विदेश पे जन में हैं, वही पले बड़े हैं. हम उने भी अपने भारत को जानने समझने के लिए कई आउसर दे रहे हैं. नेक्ट जनरेशन प्रवासी युवाओं में भी भारत को लेकर उच्छा बढ़ता चला जा रहा हैं. वो अपने माता पिता के देश के बारे में जानना चाहते हैं, अपनी जड़ों से जुड़ना चाहते हैं. यह हम सब की जिम्मेदारी हैं कि हम युवाओं को नवकेवल देश के बारे में गहराई से बताएं, बलकि उन्हें भारत दिखाएं भी. पारमपारिक बोध और आधुनिक नजर के साथ युवाओं फ्यूचर वर्ल को भारत के बारे में कहीं ज्यादा प्रभावी डंग से बता पाएंगे. जितनी युवाओं में जिग्यासा बढ़ेगी, उतना ही भारत से जुड़ा परियटन बढ़ेगा, भारत से जुड़ी रिसर्च बढ़ेगी, भारत का गवरो बढ़ेगा. ये युवाओं भारत के विभिन परवों के दोरां, प्रसित मेलों के दोरां आ सकते हैं, या फिर बुद्ध सर्कीर, रामा एंड सर्कीर का लाप उठा सकते हैं, वो आजादी के अमरत महोसों के तहत होरे कारकमों में भी जुड़ सकते हैं.